हेलो नमस्कार, मैं सतपाल पांचाल स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल में और आप देख रहे हैं digital computer institute और अभी करंट में चला हुआ हमारा Tally Prime course और ये Tally Prime course का लेसन नंबर 14 का पार्ट सी है। पार्ट बी में हमने आपको जीएसटी के साथ ग्रुप क्रिएट करना सिखाया है, आइटम क्रिएट करना सिखाया है, कंपनी लेवल पे जीएसटी कैसे सेट होता है, लेजर्स पे जीएसटी कैसे सेट होता है, ये हम आपको लास्ट वीडियो में, लास्ट लेसन में सिखा चुके हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको gst classification सिखाने वाले हैं। जीएसटी की कॉन्फ़िगरेशन कैसे करते हैं ये भी हम इसी में सीखेंगे और साथ के साथ हम सीखेंगे कि HSN code को कैसे सेट किया जाता है। तो अब हम सबसे पहले सीखेंगे जीएसटी की कॉन्फ़िगरेशन करना। जीएसटी की कॉन्फ़िगरेशन से मतलब है कि जब हम जीएसटी सेट करते हैं, चाहे वो कंपनी लेवल पे हो, ग्रुप लेवल पे हो या आइटम लेवल पे हो या लेजर लेवल पे हो, तो जब हम सेट कर रहे होते हैं तो वहां पर हमें कुछ इंफॉर्मेशन जो है हमें शो नहीं हो रही होती है। उन इंफॉर्मेशन को यदि आप शो कराना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो जीएसटी कॉन्फ़िगरेशन में जाके हम उनको शो करा सकते हैं। कैसे, एग्जांपल के साथ समझते हैं। सपोज करो हम एक आइटम बना रहे हैं, हम एक आइटम बना के ही दिखा देते हैं आपको। जैसे हमने एक आइटम बना ली, आइटम पे गए और यहाँ पर हमने लैपटॉप एक आइटम बना ली। लैपटॉप ये हम ग्रुप कंप्यूटर ले लेते हैं। यहाँ पर मैं कैटेगरी लास्ट वीडियो में समझा चुका हूँ, नंबर, और यहाँ पर अब यहाँ पर आके आपको यस करना है। क्या करना है, यस करना है। अब जैसे आप यस करोगे तो यहाँ पर आपको ये जीएसटी की डिटेल जो है यहाँ पर आपको शो होने लग जाएगी। अब जीएसटी की डिटेल तो आपको शो होने लगी है, लेकिन यहाँ पर कुछ जो है इन्फॉर्मेशन आपको शो नहीं हो रही है। यदि आपको मैनी मोर इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको शो करानी है तो उसके लिए आपको कीबोर्ड से जो है F12 press करना पड़ेगा। क्या, F12। तो यहाँ पर जैसे HSN code को आप देखना चाहते हो तो आप इसको यस कर दोगे, ठीक है। सेट टाइप ऑफ गुड आप देखना चाहते हो, यहाँ पर इसको यस कर दोगे। रिवर्स चार्ज को देखना चाहते हो, यस। इनपुट आप क्रेडिट ये देखना चाहते हो या जीएसटी के जितने भी टाइप हैं सबको आप देखना चाहते हो तो आप इनको यहाँ पर यस कर सकते हो। जैसे मैंने इसको यस किया तो यहाँ पर आप देख पा रहे हो मुझे HSN की भी डिटेल शो हो रही है, यहाँ पर मुझे गुड्स टाइप भी दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पर मुझे CGST, SGST और साथ के साथ सेस भी दिखाई दे रहा है। अब मान लो इस लैपटॉप के ऊपर मान लो मुझे कोई HSN code लगाना है, फिलहाल हम डिस्क्रिप्शन में लैपटॉप ही लिख देते हैं, लैपटॉप, और इसका मान लो HSN code ये है, ठीक है। उसके बाद गुड्स आप इसको नो रखें, यहाँ पर ऑन वैल्यू है या ऑन रेट है तो ऑन वैल्यू रखते हैं हम। यहाँ पर क्या करेंगे, टैक्सेबल, यहाँ पर रिवर्स चार्ज अभी नो रखेंगे। यहाँ पर आपको इंटीग्रेटेड जीएसटी जो है सेट करना है और ये अपने आप ही कन्वर्ट हो जाएगा सीजीएसटी में और एसजीएसटी में। यानी लास्ट वीडियो में मैंने आपको यहाँ पर इस डिटेल को शो कराना नहीं सिखाया था, जो कि मैं इस वीडियो में आपको सिखा रहा हूँ। इसी को हम बोलते हैं जीएसटी कॉन्फ़िगरेशन। मतलब मुझे HSN code या HSN detail यहाँ पर देनी है तो मुझे इसके फीचर को ऑन करना पड़ेगा, या मुझे सीजीएसटी, एसजीएसटी देखने हैं तो मुझे जीएसटी कॉन्फ़िगरेशन को यहाँ पर सम ऑप्शन जो है ऑन करने पड़ेंगे। यदि आप इनको ऑफ करना चाहते हो तो ऑफ करने के लिए क्या करेंगे, वही कीबोर्ड से Alt12 यहाँ पर इनको आप नो कर दोगे। क्या कर देंगे हम? नो। जैसे हम इसको नो करेंगे तो हम देखेंगे तो ये सारे ऑप्शन जो है हाइड हो चुके हैं। अब जो आपको रिक्वायर्ड है वो आप अगेन F12 press करके इनको आप ऑन कर सकते हो। जैसे मुझे HSN code ही रिक्वायर्ड है, बाकी नहीं लेने हैं, या मुझे CGST SGST देखने हैं तो वो आप यहाँ पर शो करा सकते हो। अब ये तो था GST कॉन्फ़िगरेशन और HSN code को सेट करना। जो सबसे मेन बात है वो है अब इस वीडियो की, वो है gst classification. ये gst classification क्या होता है, gst classification को कैसे सेट किया जाता है, सबसे पहले हम समझ लेते हैं gst classification. लास्ट वीडियो में मैंने आपको ग्रुप वाइज, आइटम वाइज और लेजर वाइज और कंपनी वाइज जो है जीएसटी को सेट करना सिखाया है। लेकिन अगर हम अपने अकॉर्डिंग, मतलब मैं चाहता हूं कि नहीं मुझे ग्रुप पे भी नहीं लगानी है, मुझे आइटम पे भी नहीं लगानी है, लेकिन फिर भी मेरी जीएसटी जो लग जाए और मुझे अलग-अलग जीएसटी जो है लगानी ना पड़े, तो उसके लिए हम क्या करेंगे? तो उसके लिए आप gst classification सेट कर सकते हो। gst classification सेट करने के बाद आपको अलग-अलग ग्रुप पे, अलग-अलग आइटम पे जो है जीएसटी लगाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मतलब लगानी तो पड़ेगी, लेकिन वहां पर बस आपको सिलेक्ट करना होगा। अब ये gst classification को ऑन करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम आते हैं एस्केप की करके गेटवे ऑफ टैली पे। तो गेटवे ऑफ टैली में आने के बाद आपने यहाँ पर प्रेस करना है कीबोर्ड से F11। F11 जैसे हमने प्रेस किया तो वही जीएसटी एनेबल वाले पे हमने वापस जाना है, जो मैं लास्ट वीडियो में आपको करके दिखा चुका हूँ। तो यहाँ पर जीएसटी की आपको डिटेल यस है, अगेन इस पे आप यस करेंगे तो यहाँ पर आपको मैनी मोर ऑप्शन आ जाएंगे। वैसे मैं लास्ट वीडियो में सब कुछ बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पर अब आते हैं हम gst classification को यस करने करेंगे। यहाँ पर क्या करेंगे, यस करेंगे। अगर ये यस होगा उसी के बाद ही आप gst classification जो है सेट कर सकते हो। अगर ये यस नहीं है तो आप gst classification जो है सेट नहीं कर सकते। इसके बाद इसको कंटिन्यू करेंगे। कंटिन्यू करने के बाद आप अपनी कंपनी के अंदर वापस आ जाओगे। कंपनी के अंदर वापस आने के बाद अब हम आते हैं क्रिएट में। जैसे हम क्रिएट में आते हैं तो आपको यहाँ पर जहां मेरा माउस है एक, अ, gst classification का ऑप्शन आपको यहाँ पर जहां पर मेरा माउस है एक gst classification का ऑप्शन जो है नजर आने लग जाएगा। मतलब अब यहाँ पर आप जीएसटी की क्लासिफिकेशन को सेट कर सकते हो। यहाँ पर क्या करेंगे, जैसे हम ग्रुप पे या आइटम पे जीएसटी सेट करते थे ना, वैसे ही करना है सेम टू सेम। यहाँ पर हम एंटर करेंगे, यहाँ पर हमसे नेम पूछेगा। अब नेम में आपने क्या देना है, नेम में आपको देखो आपके ऊपर है, आप यहाँ पर इनपुट जीएसटी लगा लो, 6% जीएसटी लगा लो, सेल जीएसटी लगा लो, परचेज जीएसटी लगा लो, जो आपको ठीक लगता है वो आप लगा सकते हो। फिलहाल हम ऐसा लिखते हैं जीएसटी 6%, ठीक है, हम ऐसा लिख लेते हैं, ज्यादातर ऐसे ही लिखा जाता है जीएसटी 6%। अब इसका जो डिस्क्रिप्शन है वो आप देना चाहते हो आप दे सकते हो जीएसटी 6%, ठीक है। और इसका HSN code, यानी इस 6% में जितनी भी आइटम आएंगी उनका HSN code अगर आपको देना है तो आप दे सकते हो। Nature of transaction, nature of transaction में आप परचेज पे लगा रहे हो, सेल पे लगा रहे हो, ये आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा। तो यहाँ पर परचेज जो है हम टैक्सेबल यहाँ पर सिलेक्ट कर लेते हैं।
आप यहाँ पर इंटर स्टेट आउटर स्टेट ऐसा भी सिलेक्ट कर सकते हो, नील भी सिलेक्ट कर सकते हो, जैसा आपको ठीक लगता है आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पर परचेज सेलेक्ट कर रहा हूँ, टैक्सेबल, परचेज टैक्सेबल। तो यहाँ पर जो आपको रिक्वायर्ड है वो आप यहाँ पर सेट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर जो है ये गुड्स है या कैपिटल है, आप यहाँ पर सेट करेंगे। अगर आप नहीं देना चाहते हो तो इसको नोट एप्लीकेबल रखें। उसके बाद यहाँ पर जीएसटी डिटेल आप यहाँ पर सिक्स परसेंट लगाएंगे, लेकिन यहाँ पर ध्यान रहे आप सिक्स परसेंट लगा तो रहे हो, लेकिन आपको अब ये सोचना पड़ेगा कि सिक्स परसेंट जो आपने लगाया ना वो आपका थ्री थ्री परसेंट में जाएगा। ये बात आपको ध्यान रखना है, C G S T, S G S T. तो यहाँ पर आपको सिक्स परसेंट लगाना है, कभी थ्री थ्री परसेंट लगा लो, तो सिक्स परसेंट आपने यहाँ पर, क्योंकि इंटीग्रेटेड जीएसटी ही सेट करना होता है। उसके बाद एक्सेप्ट, मान लो हैं मुझे अब एटीन परसेंट जीएसटी सेट करना है, एटीन यहाँ पर हम जीएसटी लिखेंगे और यहाँ पर एटीन परसेंट, उसके बाद यहाँ पर अगेन एंटर और यहाँ पर जीएसटी एटीन परसेंट और उसके बाद एंटर, और यहाँ पर जो भी HSN code होगा इन आइटम का जिनके ऊपर एटीन परसेंट जीएसटी लग रहा है वो यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर टैक्सेबल, टैक्सेबल के बाद यहाँ पर एटीन परसेंट। देखो लास्ट वीडियो में भी मैंने कुछ ऐसा ही सिखाया, लेकिन वो जो है ग्रुप पे या आइटम पे हम जीएसटी सेट कर रहे थे। अब क्या कर रहे हैं, जीएसटी की क्लासिफिकेशन हम क्रिएट कर रहे हैं। अब इसका बेनिफिट्स क्या है वो भी हम देख लेते हैं। अभी मैंने दो जो है क्लासिफिकेशन जो है सेट कर लिया। क्लासिफिकेशन सेट करने के बाद आप एस्केप की करके वापस आएंगे और अभी हम कोई आइटम या ग्रुप, जैसे मुझे ये जो अभी क्लासिफिकेशन लगाई है मैंने या बनाई है, उसको मैंने किसी ग्रुप पे या किसी आइटम पे सेट करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, पहले एक ग्रुप ही क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पर हम एक ग्रुप क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया मैंने TV, LED TV, LED, LED TV, ठीक है। अब एलईडी टीवी के ऊपर आप यहाँ पर देखो ये आ, किसके अंडर जाएगा, ग्रुप जो है प्राइमरी के अंडर जाता है। अब मैंने ग्रुप पे लगाना है, इसको आपने यस करना है। अब यहाँ पर जीएसटी की डिटेल को आपने यस करना है। जैसे आप यहाँ पर जीएसटी की डिटेल पे यस करोगे तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा क्लासिफिकेशन अनडिफाइंड आ रहा है। पहले नहीं आती थी ये विंडो, अब आ रही है। लेकिन आपको इसको काट देना है यहाँ से। जैसे आप कट करोगे तो आपको यहाँ पर जो आपकी जो क्लासिफिकेशन शो होने लग जाएगी। लेकिन मुझे सिक्स परसेंट मेरी जीएसटी शो नहीं हो रही है, शायद मैंने उसको एक्सेप्ट नहीं किया, कुछ तो प्रॉब्लम है। मान लो यहाँ पर आप मैंने एटीन परसेंट जो है जीएसटी सेट करना है, जैसे मैं इसको सेट कर लूंगा और एक्सेप्ट करूंगा तो इस ग्रुप के ऊपर जो है एटीन परसेंट जीएसटी जो है सेट हो गई है। मतलब इस एलईडी टीवी के अंदर जितने भी मेरे आइटम्स होंगे सबके ऊपर एटीन परसेंट जीएसटी सेट हो जाएगा। लेकिन इसके अंदर आने वाली सभी जो आइटम होंगी सब पे जीएसटी एटीन परसेंट हो, ये आप ध्यान रखें, और सबका HSN code सेम हो। अगर आपको आइटम के ऊपर कैटेगरी वाइज जीएसटी सेट करना है तो उसके लिए हम आइटम क्रिएट करेंगे। यहाँ पर मान लो मैंने लिख दिया D D R three.
फोर जी बी, ठीक है, एंटर। और यहाँ पर मैं इसको कंप्यूटर में कर लेता हूँ, यहाँ पर सैमसंग और यहाँ पर नंबर और यहाँ पर यस करेंगे इसको। अब वहाँ पर देखो क्लासिफिकेशन डिटेल आ चुकी है। जैसे आप क्लासिफिकेशन डिटेल सेट कर लोगे तो नीचे के आप नीचे के ये ऑप्शन है ना जो आपको डालने की आवश्यकता नहीं होती है। मतलब क्लासिफिकेशन का ये मतलब होता है आपको बार-बार हर एक प्रोडक्ट का HSN code और जीएसटी सेट करने की जरूरत नहीं है, बस आपको यहाँ से सेट करना होगा। जैसे यहाँ पर 18% मेरा जीएसटी आया हुआ है, ठीक है। उसके बाद ये गुड्स है, सर्विस है, टैक्स है। उसके बाद ये गुड्स है, गुड्स सेलेक्ट करेंगे, सर्विस है तो सर्विस सेलेक्ट करेंगे, ओपनिंग बैलेंस है तो यहाँ पर दे सकते हैं। उसके बाद एक्सेप्ट। तो इस प्रकार हम gst classification जो है क्रिएट कर सकते हैं और उसको ग्रुप पे या आइटम पे या लेजर्स पे या कंपनी लेवल पे उसको सेट कर सकते हैं। तो आपने देखा कि gst classification जो है सेट करना, क्रिएट करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो आज हमने आपको इस वीडियो में नॉलेज दी जीएसटी कॉन्फ़िगरेशन की, gst classification की और HSN code की। यदि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में। Thank you, धन्यवाद।